दुबई और सऊदी अरेबिया जैसे गल्फ़ कंट्री में बहुत से ऐसे कंट्री आते हैं। गल्फ़ कंट्री में जैसे कि ओमान, मस्कट, Qatar, बहरीन, जितने भी है, कौन सा एयर कंडीशनर सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, आज हम कंप्लीट हम जानने वाले हैं। क्योंकि ना एक क्वेश्चन जिन्होंने भी पूछा है, इंडिया से हमारे एक दोस्त ने पूछा है क्वेश्चन कि कौन सा एयर कंडीशनर दुबई में या फिर सऊदी अरेबिया में कौन सा एयर कंडीशनर सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। क्योंकि इंडिया में जो लोग एयर कंडीशनर का काम सीखते हैं ना, जो टेक्नीशियन बनते हैं, वो लोग चाहते हैं कि हम विदेश में जॉब करें, दूसरी कंट्री में जा कर के जॉब करें, इसीलिए एयर कंडीशनर का काम सीखते हैं ज़्यादातर लोग। कम से कम 90% लोग लोगों का सपना यही होता है कि हम विदेशों में जा कर के जॉब करें। तो होता क्या है कि आज के समय में कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया है, इतना हाई कंपटीशन हो गया है कि कोई ये नहीं चाहता है कि जो साथ वाला है या फिर पहचान वाला है या फिर कोई भी हो, सभी लोग ये चाहते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा से ज़्यादा अधिक से अधिक पैसा कमाऊं। कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया है कि फलानवा है उससे कम ना कमाऊं, वो है उससे कम ना कमाऊं। हर किसी के अंदर एक कंपटीशन है, ये तो होना चाहिए, नॉर्मल है ये। ये नहीं रहेगा तो फिर आगे कैसे बढ़ेंगे। तो हम बात करते हैं कि ये डर क्यों है आखिर कि कौन सा एयर कंडीशनर यूज किया जाता है। मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कोई अपने दिमाग से पूरा डर को निकाल दें, क्योंकि जो एयर कंडीशनर इंडिया में यूज किया जाता है वही सेम एयर कंडीशनर यहाँ पर भी यूज किया जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि ओनिडा और कुछ ऐसे कुछ एयर कंडीशनर हैं यहाँ पे, जैसे देखिए एलजी, सैमसंग और डाइकिन और पर्ल, कुछ यहाँ पर देखिए कुछ एयर कंडीशनर ऐसे हैं जो कि इंडिया में जो यूज किए जाते हैं सेम वही एयर कंडीशनर यहाँ पर भी यूज किए जाते हैं दुबई और सऊदी अरेबिया में। लेकिन कुछ एयर कंडीशनर ऐसे हैं जो यहाँ पर यूज नहीं किए जाते हैं, जैसे कि ओनिडा हो गया और टीसीएल हो गया। बहुत से ऐसे एयर कंडीशनर हैं जो कि इंडिया में यूज किए जाते हैं, यहाँ पर नहीं देखा हूँ। तो यहाँ पर एलजी, ग्री, वोल्टास, ये सारे एयर कंडीशनर यूज किए जाते हैं यहाँ पर, और वही सेम सिस्टम है। जैसे इंडिया में ऐसा नहीं है कि यहाँ पर वायरिंग अलग हो गया, वहाँ पर वायरिंग अलग हो गया, कुछ यहाँ पर डिफरेंस है, ऐसा कुछ भी नहीं है, सेम वही है। बस यही है। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर क्या इंडिया में हर जगह तो यूज किया जा रहा है, जो कि नया इन्वर्टर एयर कंडीशनर आया है वो सारे देशों में यूज किया जाता है। क्योंकि वो क्यों बनाया गया है, बिजली की बचत करने के लिए बनाया गया है, इसीलिए हर देश में यूज किया जा रहा है इन्वर्टर एयर कंडीशनर। बाकी सेम है, आउटडोर की पीसीबी सेम है, इंडोर की पीसीबी सेम है और आउटडोर का टर्मिनल सेम है, बस सब कुछ सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। आप आराम से अगर आना चाहते हैं, गल्फ़ कंट्री में जाना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। अपने दिमाग से पूरा डर निकाल दें और जा कर के आप कर सकते हैं। मैं भी जब आ, आया था तो मैं भी सोचता था कि पता नहीं वहाँ का वायरिंग कैसा होगा, एयर कंडीशनर कैसा होगा, और एसी के अंदर का जो सर्किट डायग्राम है वो कैसा होगा। लेकिन यहाँ आने के बाद सब पता चल गया कि सब कुछ सेम है। पहले तो मैं ये भी नहीं जानता था डक्टेबल कैसे, डक्टेबल का काम बिल्कुल नहीं जानता था मैं जब इंडिया से मैं आया था। यहीं पर मैं सीखा हूँ, वो भी कोई नहीं सिखाया, मैं आ, अपने आप से मैं सीख गया हूँ डक्टेबल का काम करना, क्योंकि वही सेम होता है, बस थोड़ा सा डिफरेंस होता है कि इसमें थ्री फेज़ का कॉन्टेक्टर लगा होता है, three phase supply direct compressor में जाता है। लेकिन सिंगल फेज़ में क्या होता है कि कि इंडोर से या फिर आउटडोर से सिर्फ सिंगल सिंगल फेस आता है, उसमें बस इतना सा डिफरेंस होता है और कुछ भी नहीं है। तो अगर आप एयर कंडीशनर का काम जैसे होता है ना, अब हम एक एक करके बात करते हैं कि इन्वर्टर एसी में क्या होता है और नॉन इन्वर्टर एसी में क्या होता है। इन्वर्टर एसी में एक इंडोर में पीसीबी होती है, एक आउटडोर में पीसीबी होती है। आउटडोर आउटडोर में पीसीबी लगी होती है, आउटडोर का फ़ैन मोटर और कंप्रेसर डीसी पर वर्क करता है, ये डिफरेंस होता है। और नॉन इन्वर्टर जो होता है वो एसी होता है, जो नॉन इन्वर्टर है ना उसका कंप्रेसर एसी होता है, यानी कि अल्टरनेटिव करंट होता है, उसमें 220 पर वर्क करता है। उसमें सिर्फ एक कैपेसिटर लगाया जाता है, कॉन्टेक्टर लगाया जाता है, बस इतना सा होता है डिफरेंस। बाकी आप वही जो काम करते हैं वही काम आपको गल्फ़ कंट्री में भी करना है। अगर आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं कि कौन कौन सा, जितने भी पूरा लिस्ट में बना रखा हूँ कि कौन कौन सा एयर कंडीशनर गल्फ़ कंट्री में यूज किए जाते हैं सबसे ज़्यादा, जैसे कि यूएई हो गया और केएसए हो गया, सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब एमिराट्स हो गया, कौन कौन से एयर कंडीशनर सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं गल्फ़ कंट्री में, मैं लिस्ट बना रखा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, वहाँ से क्लिक करके आप सा पूरा रीड कर सकते हैं। पूरा आर्टिकल मैंने लिख रखा है कि कौन कौन से एयर कंडीशनर सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं गल्फ़ कंट्री में। तो लास्ट में मैं यही बताना चाहूँगा कि मैं वीडियो सिर्फ इसीलिए बनाया हूँ कि अपने दिमाग से डर को निकाल दीजिए। सेम वायरिंग होती है, सेम कनेक्शन होता है, चाहे इन्वर्टर एसी हो या फिर नॉन इन्वर्टर एसी हो, दोनों का जो इंडिया में जैसे काम करता है उसी तरह से एयर कंडीशनर यहाँ पर भी काम करता है। कोई भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे लगता है ये छोटा सा वीडियो था, आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा, आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।